हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों एसएसबी हेड कांस्टेबल की जो भर्ती आई थी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, head constable electrician, head constable mechanic, head constable steward, head constable veterinary, head constable communication की। तो दोस्तों फिजिकल जो है वह आप लोगों को नवंबर में 4 से 5 नवंबर तक खत्म होने वाला है। अब काफी सारे स्टूडेंट जो इसमें फिजिकल पास हो गए हैं, उनका कमेंट है कि भाई एग्जाम डेट हमारा कब है, एग्जाम डेट बताइए, साथ में एग्जाम सिलेबस क्या रहने वाला है, किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आएंगे, टेक्निकल सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आएंगे, क्या निगेटिव मार्क भी रहने वाला है। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में एसएसबी हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन की जो भर्ती है सारा डिटेल्स बताएंगे कि किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आएंगे, कितने का आपका एग्जाम होगा, किसका यहाँ पर ट्रेड टेस्ट होने वाला है, मतलब स्किल टेस्ट होने वाला है, सारी चीजें हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो निगेटिव मार्क है या नहीं, किस लेवल का प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा, टेंथ लेवल कि बारहवीं लेवल, सारी चीजें बताएंगे। एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, बने रहे इस वीडियो में। दोस्तों बता दें कि भाई एसएसबी हेड कांस्टेबल के लिए हमारी क्लास रोज रात 8 बजे और दोपहर 3 बजे इस चैनल पर चलता है, आप तैयारी कर सकते हैं, सारी क्लासें फ्री है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई अभी तो फिजिकल चल रहा है, यहाँ पर पोस्ट की जो संख्या है आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर पोस्ट की जो संख्या है 1 2 3 4 5। तो दोस्तों एसएसबी ट्रेड्समैन में इसी के साथ जो भर्ती आई थी उसमें पोस्ट की संख्या बढ़ा दी गई है। अनुमान है कि इसमें भी आपकी पोस्ट की संख्या बढ़ने वाली है, समझ लीजिए हजार प्लस पोस्ट की संख्या हो जाएगी, हजार बारह सौ इसमें भी आपकी पोस्ट की संख्या हो जाएगी। समझ गया, ये जरूरी कंफर्म नहीं है कि बढ़ेगी, लेकिन कुछ सूचना है कि आपकी ये इसमें भर्ती की संख्या बढ़ने वाली है। तो यदि आप इसमें फिजिकल पास हैं या आगे आपका फिजिकल है तो जी तोड़ मेहनत करके फिजिकल क्वालिफाई कर लीजिए मेरे दोस्तों, बहुत ही अच्छा जॉब है एसएसबी में कम्युनिकेशन भर्ती की। तो चलिए दोस्तों जानते हैं सारी चीजें। अब देख लीजिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले जब आप फिजिकल क्वालिफाई कर लीजिएगा, जब आप फिजिकल क्वालिफाई कर लीजिएगा तब आपका सेकेंड प्रोसेस होगा, वह क्या होगा, एग्जाम। ये सेकेंड प्रोसेस है। फर्स्ट प्रोसेस आपका क्या है, फर्स्ट प्रोसेस है आपका फिजिकल और सेकेंड प्रोसेस है आपका एग्जाम। अब देखिए दोस्तों एग्जाम में डेढ़ सौ मार्क का आपका एग्जाम होगा। कितना, डेढ़ सौ मार्क, समझ गए, डेढ़ सौ मार्क का आपका एग्जाम होने वाला है फिजिकल सॉरी एग्जाम में। और देख लीजिए पहला जो एग्जाम होगा जो जीके का होगा, मैथ का होगा, रीजनिंग का होगा, हिंदी या इंग्लिश, मतलब आप इसमें हिंदी या इंग्लिश भी रह सकते हैं। पचास मार्क का होगा, समझ गए, पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा, पचास मार्क का आपका एग्जाम यहाँ पर होने वाला है एसएसबी हेड कांस्टेबल जो भर्ती आई है कम्युनिकेशन की, उसमें सभी में, जैसे कि आप यहाँ यहाँ पर आप देख लीजिए, ये electrician, head constable mechanic, head constable steward, head constable veterinary और हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन में। समझ गए दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए पचास मार्क का आपका एग्जाम होने वाला है। अब देख लीजिए जो टेक्निकल की पोस्ट है उसमें आपको टेक्निकल सब्जेक्ट से एक सौ मार्क का आपका एग्जाम होगा। समझ गए, ये एग्जाम होगा थ्योरी नहीं, ये जो है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। समझ गए दोस्तों, ये ऑब्जेक्टिव टाइप एक सौ मार्क का आपका एग्जाम होगा जो टेक्निकल सब्जेक्ट है। जैसे टेक्निकल सब्जेक्ट यहाँ पर देख लीजिए, इलेक्ट्रीशियन हो गया, टेक्निकल सब्जेक्ट हो गया। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर आप देख लीजिए टेक्निकल हो गया, ये टेक्निकल सब्जेक्ट हो गया। हेड कांस्टेबल मैकेनिक ये भी टेक्निकल सब्जेक्ट हो गया। हेड कांस्टेबल स्टूवर्ड ये भी टेक्निकल सब्जेक्ट हो गया। हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन ये भी आपका टेक्निकल सब्जेक्ट हो गया। लेकिन भाई वेटनरी कोई टेक्निकल सब्जेक्ट नहीं है, तो वेटनरी में केवल एक पेपर होगा। समझ गए दोस्तों, वेटनरी में केवल एक पेपर होगा। लेकिन यहाँ पर जो एक दो तीन और ये पांच, समझ गए, head constable electrician, head constable mechanic, head constable steward और हेड कांस्टेबल यहाँ पर कम्युनिकेशन में आपका दो पेपर होगा। समझ गए दोस्तों, दो पेपर होगा। और देखिए डेढ़ सौ मार्क का एग्जाम होगा। यहाँ पर जीके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएगा, मैथ से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएगा, रीजनिंग से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएगा, हिंदी या इंग्लिश आप रख सकते हैं। पचास मार्क का ये फर्स्ट पेपर हुआ। इसके बाद सेकेंड पेपर जो आप लोगों को होगा, सेकेंड पेपर, वो सेकेंड पेपर टेक्निकल सब्जेक्ट से होगा जो एक सौ मार्क का होगा। कितने मार्क का होगा दोस्तों, एक सौ मार्क का। समझ गए। अब देखिए यहां पर U R, E W S, OBC student को पचास प्रतिशत मार्क लाना पड़ेगा। किसमें से, तो डेढ़ सौ में से। समझ गए, डेढ़ सौ में से पचास प्रतिशत मार्क लाना पड़ेगा। और एस सी एस टी को पैंतालीस प्रतिशत मार्क लाना पड़ेगा। डेढ़ सौ नंबर का जो आपका एग्जाम होने वाला था, एग्जाम जो है वह ऑनलाइन होगा और दोनों पेपर का एग्जाम एक ही दिन होगा। समझ गए दोस्तों, एग्जाम जो है आप लोगों का देख लीजिए, टेक्निकल सब्जेक्ट से एक सौ मार्क का क्वेश्चन आएगा, एक सौ मार्क का, निगेटिव मार्क नहीं है टेक्निकल। और ये जो क्वेश्चन आपसे जीके, मैथ, रीजनिंग और हिंदी पूछा जाएगा, ये बारहवीं लेवल का रहने वाला है। किस लेवल का, बारहवीं लेवल का आपका रहने वाला है। अब टेक्निकल में आप आईटीआई डाले हैं या डिप्लोमा डाले हैं, मैकेनिकल है या इलेक्ट्रीशियन है, तो उस उस सब्जेक्ट से, इलेक्ट्रीशियन से, कम्युनिकेशन से, मैकेनिकल से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा सौ मार्क का। बात को समझ गए कि पचास मार्क का आपका जनरल सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, जैसे जीके, मैथ, रीजनिंग, हिंदी, आप इंग्लिश भी रख सकते हैं। लेकिन दूसरा जो आपको एग्जाम होगा सेकंड पेपर, वह होगा टेक्निकल सब्जेक्ट से सौ मार्क का।
और दोनों नंबर आपके मेरिट में लगेंगे। और ज़्यादा जो मार्क है ऑब्टेंड वह टेक्निकल सब्जेक्ट पे आपकी मेरिट बनेगी, मतलब दोनों पे लगेंगे, लेकिन बेसिस इसी पे रहने वाला है। तो इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है। दोनों पेपर मिलाकर यहाँ पर देख लीजिए, U R E W S O B C को 50% और एस सी एस टी को 45% मार्क लाना पड़ेगा। डेढ़ सौ नंबर का एग्जाम होगा एसएसबी हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन में। बात को समझ गए। अब चलिए यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले आप लोग ये भी चीज जान लीजिए जो आप लोगों को जानने योग्य है। हम आप लोगों को बता दिए कि भाई एग्जाम जो है आप लोगों का वह सीबीटी होगा, समझ गए दोस्तों, सीबीटी होगा। निगेटिव मार्क की बात करें तो निगेटिव मार्क नहीं रहने वाला है। क्वेश्चन जो है आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में पूछा जाएगा, समझ गए, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पूछा जाएगा। और बारहवीं लेवल का, समझ गए, बारहवीं लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके जनरल सब्जेक्ट के एग्जाम में, बाकी तो टेक्निकल से पूछा ही जाएगा। अब रही बात कि भाई एग्जाम हमारा कब होगा। जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट यहाँ पर फिजिकल क्वालिफाई है, दोस्तों बता दें कि बहुत सारे जगह पर आपको बता दें, लेकिन दोस्तों जो सूचना है कंफर्म नहीं है, लेकिन सूचना है कि आप लोगों का जो एग्जाम है वह 2023 में ही होगा और वह नवंबर के थर्ड या फोर्थ वीक में, सॉरी दिसंबर के दिसंबर के थर्ड या फोर्थ वीक में आपका एग्जाम होने वाला है, समझ गए, एसएसबी हेड कांस्टेबल का। और जब एसएसबी हेड कांस्टेबल का एग्जाम होगा तो एसएसबी ट्रेड्समैन का भी एग्जाम साथ में ही होगा। तो आप लोग अपनी तैयारी जारी रखिए। यदि आप लोग फिजिकल क्वालिफाई हो गए हैं मेरे दोस्तों तो तैयारी में लग जाइए अपना टेक्निकल सब्जेक्ट से, और आप एसएसबी हेड कांस्टेबल का जनरल सब्जेक्ट से, दोनों में नंबर लाना पड़ेगा पास मार्क। यह नहीं कि आप एक में फेल हो जाते एक में पास हो जाते, नहीं, आपको दोनों में नंबर लाना पड़ेगा पास मार्क का, समझ गए दोस्तों। और यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन का जो स्किल टेस्ट होने वाला है तो इलेक्ट्रीशियन का 20 गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। इलेक्ट्रीशियन का यहाँ पर स्किल टेस्ट भी होगा। जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट इलेक्ट्रीशियन में डाले हैं भाई उनका यहाँ पर स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में 20 गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। तो अपनी तैयारी जारी रखिए। एग्जाम 2023 के दिसंबर के थर्ड या फोर्थ वीक में आपका एग्जाम होने वाला है, तो अपनी तैयारी जारी रखिए दोस्तों, मेहनत करते रहिए, सफलता जरूर मिलेगी। आप लोग रोज रात आठ बजे दोपहर तीन बजे चैनल पर फ्री क्लास चलता है, जरूर जुड़े। मिलते हैं।